हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हमारे किचन में बनने वाला है हेल्दी और टेस्टी नेनुआ की सब्ज़ी। इसे मैं बिल्कुल बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही कम समय, कम तेल और कम मसाले में मैं इसे बनाना सिखाऊँगी। सबसे पहले ये देखिए, ये मैंने एक के जी नेनुआ लिया है, इसको मैं छील ले रही हूँ। तो वो जो पिलर होता है ना, उससे छीलने से क्या होता है ना, बहुत मोटे मोटे उसके निकलते हैं छिलके, और जिससे कि नेनुआ में कुछ बचता ही नहीं है। तो ये मेरा देसी जुगाड़ है। इस तरह मैं देखिए चक्कू के उल्टे साइड से, जिधर से कटता नहीं है उधर से मैं अच्छे से चक्कू को दबा के पकड़ के उसके बाद में मैं इसे छील ले रही हूँ। तो वो बहुत अच्छे से छिल जाता है। ये मैं आपको पिलर से भी छील के बता रही हूँ। देखिए ये जो इसके स्किन है, ये कितने मोटे मोटे निकलते हैं, इसमें आधा छीलने में ही चला जाता है। तो उस, उसी के लिए मैंने देसी जुगाड़ बताया है। आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर करें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। उसे बहुत कम ऊपर वाली पतली वाली स्किन निकल जाती है और इसको, इससे टेस्ट में भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जैसा ये सेम टेस्ट वैसा उसका भी आता है। तो जैसा आपको अच्छा लगे आप उसको इस तरह से छील सकते हैं। मैंने दोनों तरीके से आपको छील के बता दिया है। तो ये देखिए हम छील लिए हैं और इसको अच्छे से हम धो लिए हैं। अब इसकी काटने की बारी आ गई है। तो ये देखिए सबसे पहले हम इसके हेड और टेल को काट के अलग कर देंगे, उसके बाद हम इसे काटना शुरू करेंगे। तो ये देखिए मैंने बीच से इसको अलग कर दिया है और इस, इस आधे के आधे से मैंने बिल्कुल कर दिया। ये देखिए मैं इसे बिल्कुल बहुत छोटा छोटा काट के तैयार कर ले रही हूँ, क्योंकि हमें इसमें टाइम नहीं लगाना है, बहुत ही कम समय में इसको बना के तैयार करना है। तो इसके लिए है सबसे पहले आप इसे बहुत छोटा छोटा हिस्सों में काट लें। देखिए बिल्कुल इस तरह मैंने काट लिया है। इससे ये बहुत जल्दी गल जाता है और आपको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये आपके लिए टाइम सेविंग का काम करता है। तो ये देखिए सारे हमारे बन गया। इसको हम दो सीटी लगा लेंगे थोड़े से पानी के साथ। ये देखिए हमारा ये तड़का तैयार है। तो तड़के में हम इसमें ज़्यादा कुछ नहीं, बेसिक सामान पड़ता है। आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच राई, एक सूखी लाल मिर्च और थोड़ी सी हींग, बस इतना ही पड़ता है इसमें। अब देखिए ये हमारे दो सीटी लगने के बाद हमारा कितना अच्छा से गल के तैयार हो चुका है। देखिए अब हम इसे तड़का देंगे। तो ये देखिए सबसे पहले मैंने एक चम्मच तेल लिया है, इसे मैं गरम कर ले रही हूँ। एक बार जब इसमें से बहुत अच्छा ये गरम हो जाए उसके बाद में हम इसमें अपना तड़का ऐड करेंगे। तो ये देखिए हमारा तेल बिल्कुल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें अपना तड़का डालेंगे जो हमने निकाल के रखा था। अब हम तड़के को बहुत अच्छे से तड़कने देंगे ताकि इसका जो स्मेल और इस, इसकी जो खुशबू है वो बहुत अच्छे से आ जाए और जब हम इसमें अपना सब्ज़ी डालें तो उसमें उसका टेस्ट बहुत अच्छा है। तो ये देखिए बिल्कुल ये रेडी हो चुका है, हमारा तड़का बहुत अच्छे से भुन गया है।
सब राई, सरसों बहुत अच्छा से मिक्स हो चुका है। तो ये देखिए, अब हम इसमें अपने उबले हुए नेनुआ को डालेंगे। तो ये देखिए, इस समय में आप फ्लेम को बिल्कुल लो कर दें, लो कर दें और उसके बाद इसे आप आराम से सारे नेनुआ को डाल के अच्छे से इसको चला लें। बहुत अच्छे से मिक्स कर कर के इसको चलाना है। बिल्कुल देखिए, जिस तरह मैं इसे मिक्स कर कर के चला रही हूँ, आपको भी उसी तरह चला लेना है। और इसमें से बहुत सारे पानी नेनुआ का जो होता है, गलने के बाद बहुत सारा पानी उससे निकलता है। तो अगर आपको वो पानी बहुत ज़्यादा लग रहा हो तो आप उसे आधा पानी निकाल दें और आधा ही पानी यूज़ करें। मैंने भी इसमें से आधा पानी निकाल दिया था और मैंने आधा ही पानी इसका वाला नेनुआ वाला डाला है। तो ये देखिए, हमारा ये बिल्कुल सब्ज़ी अपना पकना शुरू हो चुका है। इसको इसी तरह हम पूरे पानी को चलाते हुए सुखा लेंगे। बहुत अच्छे से इस इस तरह से बनाएँगे। बहुत कम तेल मसाले में बन के तैयार होता है। बहुत अच्छा लगता है खाने में। ये बच्चे, बड़ों सभी को बहुत पसंद आता है। ये देखिए, अब मैं करछी से इसको इस तरह दबा दबा के बहुत अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ, ताकि ये जब हम खाएँ ना तो ये बहुत अच्छा मतलब उसका टेस्ट आए, बिल्कुल चटनी के टाइप से हो जाए, मुँह में ना लगे उस तरह। हमें इस तरह बिल्कुल इसे बहुत अच्छे से मैश करके इसके पानी को सुखा लेना है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा testy लगता है, बहुत ही कम समय में बन के तैयार होता है। इसमें मसाला कुछ भी नहीं पड़ता है, सिर्फ तड़का, बस। बस ये हमारा बिल्कुल तैयार है। इसी तरह हमें सुखा के सारे हमारी सब्ज़ी को तैयार कर लेना है। देखिए, मैंने पूरे पानी को सुखा लिया और इसको बिल्कुल इसी तरह मैश करते हुए ये कितनी अच्छी चटनी की टाइप से दिख रही है। तो बस हमें बिल्कुल इतना ही करना है। लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, क्योंकि ये शुरू में बहुत सारे होते हैं, बाद में गल के बहुत थोड़े से हो जाते हैं, तो हमें अंदाज़ा नहीं होता है। तो इसमें आप नमक बिल्कुल बहुत कम डालें, क्योंकि इसमें हल्का सा नमक ज़्यादा होने से फिर ये बहुत ज़्यादा नमक लगने लगता है। तो आप इसमें बिल्कुल थोड़ा कम नमक डालें, बाद में ज़रूरत हो तो और ऊपर से डाल लें, लेकिन शुरू में कम ही रखें। तो ये देखिए, बिल्कुल हमारा पूरा पानी सूख चुका है। ये हमारी सब्ज़ी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। ये अब हम इसे परोसें। आप इसको रोटी, चावल, पराठे किसी के भी साथ खाएं, आपको बहुत अच्छा लगेगा। पर ये पर्सनली मुझे रोटी के साथ बहुत अच्छा लगता है। चलिए, ये बिगनर्स के लिए है या फिर जो स्टूडेंट घर से बाहर रहते हैं उनके लिए है। ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है, बहुत कम तेल मसाले, बहुत कम टाइम में। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आप मुझे ज़रूर बताएं कि ये सब्ज़ी आपको कैसी लगी। Thank you.